आज से तकरीबन 118 साल पहले साइबेरिया में टुंगुस्का रिवर के पास अचानक से लगभग 2150 स्क्वायर किलोमीटर जितने बड़े एरिया में एक Explosion होता है, जिसमें न सिर्फ ये एरिया पूरी तरह से तबाह हो जाता है, बल्कि इसकी शॉक वेव्स के इम्पैक्ट की वजह से आसपास के 80 मिलियन से भी कहीं ज्यादा पेड़ भी बुरी तरह से नष्ट हो जाते हैं। इसके साथ साथ ये इम्पैक्ट इतना बड़ा था कि अफेक्टेड एरिया के आसपास के 60 किलोमीटर रेंज में जितनी भी बिल्डिंग थी उनमें लगे खिड़कियों के शीशे तक चकनाचूर हो जाते हैं। शुरुआत में साइंटिस्ट को यह लगा कि इतना बड़ा Explosion किसी मीटियोर के गिरने की वजह से हुआ है, लेकिन साइट का जायजा लेने पर ना तो वहां पर कोई मीटियोर का क्रेटर मिला और ना ही उसका कोई हिस्सा। तो आखिरकार क्या थी असली वजह इस Explosion की, जिसे साइंटिस्ट आज तक खोज नहीं पाए? जानने के लिए पूरी वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। 30 जून 1908 लगभग सुबह के 7:17 के करीब रशिया के साइबेरियन रीजन में रहने वाले लोग आसमान से कुछ अजीबो-गरीब लाइट चमकते देखते हैं और कुछ ही देर में एक बहुत बड़े Explosion की शॉक वेव से उनके आसपास की बिल्डिंग की विंडोज तक टूट जाती हैं। भले ही ये Explosion काफी दूर हुआ था, लेकिन उसका इम्पैक्ट आसपास के 650 किलोमीटर के एरिया तक महसूस होता है। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि ये Explosion इतना ज्यादा भयंकर था कि यूरोप और एशिया में लगे सीस्मिक मॉनिटरिंग साइट तक रिकॉर्ड किए जाते हैं। माना यह जाता है कि इस Explosion की पावर 20 मिलियन टन TNT के बराबर थी, यानी कि हिरोशिमा पर गिराए गए एटॉमिक बॉम्ब से भी 1000 गुना ज्यादा, जो इसे इतिहास का अब तक का सबसे बड़ा Explosion बनाते हैं। हालांकि ये Explosion ऐसी जगह हुआ था जहां शायद ही लोग रहते थे, इसलिए इस Explosion पर रिसर्च होना काफी टाइम बाद शुरू होता है। शुरुआत में साइंटिस्ट ये सोचते हैं कि कोई मीटियोर या कॉमेट अर्थ से टकरा गया है, जिसकी वजह से ये Explosion हुआ था। और क्योंकि उस टाइम पर इतनी रिसर्च फैसिलिटी भी मौजूद नहीं थी, इसलिए उस टाइम न्यूज़पेपर भी इस Explosion के पीछे की वजह एक कॉमेट क्रैश को ही बताते हैं। जिसके बाद साल 1927 में इस इवेंट के लगभग 20 साल बाद लियोनिड कुलिक नाम के एक रशियन साइंटिस्ट, वो पहले इंसान थे जो इस मिस्टीरियस Explosion के ऊपर रिसर्च करने पहुंचते हैं। और अपने इस इन्वेस्टिगेशन के दौरान इस Explosion के सेंटर में पहुंचने के बाद लियोनिड काफी हैरान हो जाते हैं, क्योंकि इस ब्लास्ट एरिया में कहीं पर भी मीटियोर के अर्थ से टकराने का ना तो कोई क्रेटर मौजूद था और ना ही वहां पर मीटियोर के फ्रैगमेंट मिले थे, जिसके वजह से लियोनिड काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं और साथ ही इस ब्लास्ट या Explosion के पीछे की असलियत पता लगाने के लिए और भी ज्यादा उत्सुक। इसलिए वो इस घटना वाले एरिया के सॉइल और प्लांट सैंपल को कलेक्ट करते हैं और तो और कई आई विटनेसेस का भी इंटरव्यू लेते हैं, जिसके बाद जाकर ही वो इस घटना की एक थ्योरी प्रपोज करते हैं। लियोनिड कुलिक की इस थ्योरी के हिसाब से इस ब्लास्ट के पीछे की असली वजह मीटियोर या कॉमेट ही थी, लेकिन मीटियोर अर्थ से टकराया नहीं था, बल्कि ये मीटियोर अर्थ के एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वजह से आसमान में 5 से 10 किलोमीटर पहले ही एक्सप्लोड हो गया था। इसी वजह से इस साइट पर कोई भी क्रेटर का निशान नहीं पाया गया। लेकिन ऐसा नहीं था कि लियोनिड ही इकलौते ऐसे शख्स थे जिन्होंने इस Explosion पर कोई थ्योरी दी थी, बल्कि दूसरे साइंटिस्ट और कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट इस इवेंट को लेकर अपनी अलग अलग थ्योरीज देते हैं, जिसमें से सबसे फेमस थ्योरी थी सीक्रेट न्यूक्लियर Explosion. इस थ्योरी के हिसाब से तुंगुस्का Explosion के पीछे असली वजह एक न्यूक्लियर Explosion थी, क्योंकि ना तो ब्लास्ट वाली साइट पर ना तो कोई क्रेटर था और कई विटनेस के हिसाब से इस Explosion के बाद आसमान में एक मशरूम टाइप का फॉर्मेशन हुआ था, जो कि किसी न्यूक्लियर Explosion के बाद ही पॉसिबल होता है। इसीलिए कई साइंटिस्ट जो न्यूक्लियर Explosion थ्योरी पर बिलीव करते थे, उनके हिसाब से टुंगुस्का रिवर के पास जरूर कोई ना कोई सीक्रेट मिलिट्री फैसिलिटी जरूर मौजूद होगी और शायद इसी वजह से कोई सीक्रेट न्यूक्लियर डिवाइस की टेस्टिंग की वजह से ही इतना बड़ा Explosion मुमकिन हो पाया। इस थ्योरी के साथ साथ कई साइंटिस्ट ने इस इवेंट को लेकर कई ऑल्टरनेटिव थ्योरीज भी दी, जिसके हिसाब से क्योंकि ये इवेंट 1908 के पीरियड का था, इसी वजह से उस टाइम पर शायद ही इतना बड़ा Explosion करने की टेक्नोलॉजी मौजूद थी। इसीलिए काफी थ्योरिस्ट ये मानते हैं कि इस घटना के पीछे कोई ना कोई एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल कनेक्शन जरूर था। इसीलिए काफी कंस्पिरेसी थ्योरिस्ट के हिसाब से किसी एडवांस एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल सिविलाइजेशन ने या तो जानबूझकर या फिर किसी एक्सीडेंट के दौरान गलती से उनकी टेक्नोलॉजी में आई गड़बड़ी की वजह से एक न्यूक्लियर Explosion अर्थ पर कर दिया था। इसके अलावा कई थ्योरिस्ट का ये मानना है कि इस Explosion के पीछे किसी एलियन स्पेसक्राफ्ट का क्रैश ही असली वजह थी। हालांकि कई साइंटिस्ट इस न्यूक्लियर Explosion थ्योरी में बिलीव इसलिए नहीं करते क्योंकि उनके हिसाब से इस Explosion साइट पर कोई भी रेडिएशन का ट्रेस नहीं मिला, इसलिए टुंगुस्का इवेंट के पीछे असली वजह न्यूक्लियर Explosion होना भी मुमकिन नहीं है। अब भले ही उस टाइम पर इंसानों के पास कोई ऐसी टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं थी जो इतना बड़ा Explosion अंजाम दे सके, लेकिन हाँ, 1908 के टाइम पर एक ऐसा इंसान जरूर मौजूद था जो अपने वक्त से कहीं ज्यादा आगे था। जी हाँ, वो शख्स था निकोला टेस्ला। माना यह जाता है कि निकोला टेस्ला के पास डेथ रे नाम की टेक्नोलॉजी जरूर मौजूद थी और एक रिपोर्ट के हिसाब से 30 जून की रात साल 1908 में निकोला टेस्ला ने अपनी डेथ रे आर्टिक की तरफ एम करके चलाई थी और अपने एक फ्रेंड रॉबर्ट पेरी, जो उस टाइम पर आर्टिक पर ही मौजूद थे, उनसे टेलीग्राम करके आर्टिक में कुछ भी अजीब घटना के बारे में पूछा था। लेकिन फिर भी उस टाइम पर रॉबर्ट पेरी ने आर्टिक में कुछ भी अजीब न होने की बात कही थी। इसके बाद निकोला टेस्ला को जैसे ही टुंगुस्का के पास हुई इस घटना के बारे में पता चला तो वो ये समझ गए कि उनकी डेथ रे का एम कहीं और लग गया था और क्योंकि उनकी डेथ रे हद से ज्यादा डेंजरस थी, इसलिए उन्होंने इस डेथ रे को हमेशा के लिए ही डिसमेंटल कर दिया। अब इस स्टोरी में कितनी सच्चाई है इसका तो कोई ठोस सबूत नहीं है, लेकिन अगर ऐसा सच था तो ये बात तो तय है कि निकोला टेस्ला सच में अपने वक्त से कहीं आगे थे। लेकिन ऐसा नहीं था कि इस घटना को लेकर सिर्फ यही थ्योरी ही चर्चा में थी, पर इसके अलावा कई अलग अलग साइंटिस्ट ने भी इस इवेंट को लेकर दर्जनों से भी ज्यादा थ्योरीज दी थी। लेकिन फिर भी इतने साइंटिस्ट, रिसर्चर्स और थ्योरिस्ट की रिसर्च के बावजूद भी आज तक कोई भी ये प्रूव नहीं कर पाया इस Explosion के पीछे असली वजह क्या थी। अगर इस घटना को लेकर आप मेरा ओपिनियन पूछें तो मेरे हिसाब से लियोनिड कुलिक और निकोला टेस्ला के सीक्रेट एक्सपेरिमेंट वाली थ्योरी ही सबसे ज्यादा लॉजिकल साबित हुई थी। इसके साथ साथ लियोनिड कुलिक ने जो सॉइल के सैंपल इस Explosion वाली साइट से कलेक्ट किए थे, उसके माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के बाद उसमें डायमंड डस्ट, ग्रेफाइट और तो और निकल और आयरन पार्टिकल पाए गए थे। और ये सभी मिनरल्स असल में एस्ट्रॉइड्स और मीटियोर जैसे एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल चीजों में ही पाए जाते हैं, जिससे काफी चांसेस ये लगते हैं कि लियोनिड की दी गई थ्योरी काफी हद तक सही हो। लेकिन फिर भी इस इवेंट के 100 साल बाद भी आज तक कोई साइंटिस्ट किसी कंक्लूजन पर नहीं पहुंच पाया। तो आपको क्या लगता है क्या थी असली वजह इस घटना की? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।